नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीलोत्पल और आप देख रहे हैं TechEasy Hindi. दोस्तों, आज हम ECLIPSE के एक एरर के बारे में देखेंगे, जहाँ पे मैं ECLIPSE के ऊपर मैंने जेएसपी प्रोजेक्ट क्रिएट किया हूँ और मेरा Tomcat Server इंस्टॉल है वर्सन नाइन का। लेकिन मैं जब इस प्रोग्राम को रन करना चाहता हूँ तो यहाँ पे एक एरर मैसेज आ रहा है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक एरर मैसेज आ रहा है और Tomcat Server सक्सेसफुली रन नहीं हो रहा है। तो इस problem को हम देखेंगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, आप वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि मैं इस problem को बहुत सारा प्रोसेस सॉल्व करने के लिए ट्राई करूँगा। जो प्रोसेस में सॉल्व होगा वो आप खुद ही देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपका पीसी में या आपका ECLIPSE आईडी में इस तरह एरर मैसेज आ रहा है तो आप आसानी से इस वीडियो की मदद से आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, मैंने होटल बुकिंग का एक प्रोजेक्ट मैंने डायनामिक प्रोजेक्ट बनाया है जो जेएसपी एवं सर्वलेट की मदद से बना है, लेकिन वो रन नहीं हो रहा है। और आप फाइल स्ट्रक्चर देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने web डॉट एक्स एम एल को ओपन किया हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं जो एक्स एम एल का नॉर्मल फाइल स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे मैंने एक प्रोसेस में इसको सॉल्व करने के लिए कोशिश करूँगा। मैं यहाँ पे यहाँ पे मैंने ओपन करता हूँ और एलिमेंट को इस कोड के बाद मैं क्लोज करता हूँ और देखूँगा इस एलिमेंट टैग को देने के बाद ये problem सॉल्व हो रहा है या नहीं। तो मैंने एलिमेंट को ओपन किया और इसको क्लोज किया एकदम नीचे में, और उसके बाद मैंने index dot J S P file को run as run on server के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं Tomcat वर्जन नाइन का Server है। मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ और फिनिश के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप देख पा रहे हैं ये प्रोसेस चल रहा है और सेम एरर मैसेज अभी भी ये दिखाई दे रहा है। तो इसको मैंने ओके करता हूँ क्योंकि ये problem अभी सॉल्व नहीं हुआ है। तो मैं दूसरा प्रोसेस ट्राई करूँगा। तो इस फाइल स्ट्रक्चर को मैंने मिनिमाइज करता हूँ और जो प्रोजेक्ट है उस प्रोजेक्ट का ऊपर मैंने राइट क्लिक करता हूँ। तो प्रोजेक्ट का ऊपर मेरा माउस का पॉइंट है और मैं राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ का ऊपर आता हूँ। प्रॉपर्टीज़ के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आप देख देख सकते हैं लेफ्ट साइड में कितना सारा मेनू ऑप्शन है। तो मैं प्रोजेक्ट फेसेस के ऊपर आता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल्स और रन टाइम दो टैब दिखाई दे रहा है। रन टाइम के अंदर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Apache Tomcat version 9.0 already install है और वहाँ पे भी मार्क किया हूँ। तो इसको बाद में न्यू का ऊपर क्लिक करता हूँ और एक मैं दूसरा Server लेता हूँ जो Tomcat 9 Server और ये ब्रैकेट के अंदर टू लिखा हुआ है। तो दो Server को मैंने मार्क करता हूँ और अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद अप्लाई एंड क्लोज का ऊपर क्लिक करता हूँ। तो मैं चाहता हूँ जो दूसरा Server वो कॉन्फ़िगर हो, कॉन्फ़िगर होगा। मैं चाहता हूँ दूसरा Server के ऊपर रन करने के लिए, तो मैंने फिर से एक बार रन करता हूँ और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस चल रहा है क्योंकि ये जो दूसरा Server मैंने अभी लिया हूँ वो थोड़ा कॉन्फ़िगर होगा, तो इसके लिए थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। तो मैं वेट करता हूँ थोड़ी टाइम के लिए और थोड़ी देर वेट के बाद ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और ये रन होने के लिए तैयार हो जाएगा। मैं फिर से एक बार रन करता हूँ और आप देख पा रहे हैं सेम एरर मैसेज अभी भी दिखाई दे रहा है। तो इस प्रोसेस में भी ये problem सॉल्व नहीं हुआ है। तो मेरा जो थर्ड ट्राई होगा वो भी आपको दिखाऊंगा। तो मैं फिर से एक बार run as run on server के ऊपर क्लिक करता हूँ और ये सेम एरर मैसेज भी अभी भी दिखाई दे रहा है। तो इस प्रोसेस सक्सेसफुल नहीं हुआ है, तो मैं इसको क्लोज करता हूँ और फिर से एक बार प्रोजेक्ट के ऊपर राइट क्लिक करता हूँ और प्रॉपर्टीज़ के ऊपर आता हूँ और मैं Server के ऊपर क्लिक करता हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Tomcat 9.0 Server ऑलरेडी इंस्टॉल है। मैं प्रोजेक्ट फेसेस, फेसेट्स का ऊपर भी सेम दिखाई दे रहा है। तो मैं जावा बिल्ड पाथ के ऊपर क्लिक करता हूँ और एक चेक करता हूँ सभी सेटिंग ठीक है या नहीं। मैं उसके बाद थोड़ा चेक करता हूँ। मैं रिसोर्स के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लोकेशन, मेरा प्रोजेक्ट कहाँ पे सेव हो रहा है, एफ का अंदर ECLIPSE वर्कस्पेस के अंदर होटल बुकिंग। तो मैं एफ को मैनु एफ ड्राइव को मैनुअल ओपन करता हूँ और उसके बाद ECLIPSE वर्कस्पेस जो फोल्डर है आप देख पा रहे हैं ECLIPSE अंडरस्कोर वर्कस्पेस, उसको मैंने यहाँ पे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Tomcat वर्सन 9.0.41 इंस्टॉल है। ये फोल्डर आप देख सकते हैं, मेरा Tomcat Server इसी के अंदर है। तो मैं इस फोल्डर को डिलीट करके एक नया Tomcat Server को इंस्टॉल करूँगा। तो मैं चाहता हूँ Tomcat 9 थोड़ी problem हो रहा है, तो मैं इसके लिए Tomcat Server Tomcat version 7 को इंस्टॉल करूँगा। तो इसलिए मैंने गूगल क्रोम को ओपन किया और सर्च के अंदर Tomcat Server को टाइप किया।
और मैं Tomcat सेवन डाउनलोड करके सर्च करता हूँ और पहला जो लिंक आया है ये Tomcat का ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है, तो इसको मैंने ओपन करता हूँ और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Tomcat 7.0.108 वर्सन का Server अभी दिखाई दे रहा है। तो इसको मैंने डाउनलोड करता हूँ। यहाँ पे जो कोर वर्सन है बाइनरी डिस्ट्रीब्यूट का अंदर, उसका अंदर क्योंकि मेरा 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है तो यहाँ पे 64 बिट विंडोज़ जिप फाइल है, उसको मैंने क्लिक करता हूँ। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नीचे डाउनलोड कंप्लीट हो गए हैं। तो इसके बाद मैंने इस फोल्डर को ओपन करता हूँ जहाँ डाउनलोड हुआ है। शो इन फोल्डर के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे Tomcat 7.0 जिप फाइल है। तो इसको गलती से डबल क्लिक होगा इसके अंदर, इसको क्लोज करता हूँ और उसके बाद इस जिप फाइल को कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मेरा प्रोजेक्ट जहाँ पे सेव है उसका अंदर मैंने इसको पेस्ट करता हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पहला जो Tomcat वर्जन 9 फोल्डर है उसको मैंने डिलीट कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट हेयर का ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे Apache Tomcat nine sorry Tomcat seven का जो फोल्डर है यहाँ पे सक्सेसफुली पेस्ट हो गया है और उसका अंदर बीन, लीव, कॉन्फ़िग इस तरह जो नॉर्मल Tomcat का जो फोल्डर है यहाँ पे सभी फोल्डर मौजूद है। उसके बाद इस ECLIPSE को मैंने क्लोज करता हूँ क्योंकि इस Tomcat 7 Server को ECLIPSE के अंदर मैं ऐड करना है, इसके लिए मैं इसको क्लोज किया हूँ और फिर से एक बार इसको ओपन करता हूँ। देखिए ये ECLIPSE ओपन हो रहा है। मैं लॉन्च का ऊपर क्लिक करता हूँ और ये थोड़ी देर के बाद इस ECLIPSE IDE सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। तो वेट करता हूँ ECLIPSE सक्सेसफुली ओपन होने तक। ये ECLIPSE ओपन हो गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है होटल बुकिंग एकदम ऊपर में है। तो इसको मैंने अभी रन करने के लिए कोशिश करूँगा और दिखाऊंगा ये रन हो रहा है या नहीं। देखिए यहाँ पे फिर से एरर मैसेज दिखाई दे रहा है, लेकिन एरर मैसेज का अंदर दूसरा मैसेज हो शो हो रहा है। जो मैसेज पहले दिया था वो मैसेज अभी नहीं दिखाई दे रहा है। तो मैंने फिर से एक बार नया प्रोजेक्ट को ऐड करता हूँ और देखता हूँ इस इसके लिए मैंने न्यू का ऊपर क्लिक करता हूँ और डायनामिक प्रोजेक्ट को चूज करता हूँ और यहाँ पे किसी भी एक प्रोजेक्ट का नाम यहाँ पे मैंने राइट लिखता हूँ, जैसे मैंने होटल यहाँ पे लिखा और उसके बाद Tomcat Server को ऐड करना पड़ेगा तो न्यू Server के ऊपर क्लिक करता हूँ और अपाचे Tomcat 7 को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट का ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे उस Tomcat फोल्डर को सिलेक्ट करना है जो मेरा प्रोजेक्ट का अंदर है, तो एफ का अंदर है, इसके लिए मैं एफ का क्लिक करता हूँ और ECLIPSE वर्कस्पेस को ओपन करता हूँ और अपाचे Tomcat 7 फोल्डर को सिर्फ सिलेक्ट करना है। तो मैं ज़्यादा सिलेक्ट कर दिया हूँ तो बैक करके अपाचे Tomcat 7 को सिलेक्ट करके ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद फिनिश के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद फिर से एक बार फिनिश के ऊपर या नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ, फिर से एक बार नेक्स्ट, उसके बाद जनरेट XML को टिक करता हूँ और फिनिश के ऊपर क्लिक करता हूँ और थोड़ी देर के बाद ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। ये थोड़ा कॉन्फ़िगरेशन के लिए टाइम लेगा, तो वेट करता हूँ कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट होने तक। देखिए इंस्टॉलिंग डायनामिक वेब मॉड्यूल्स दिखाई दे रहा है। उसके बाद ओपन पर्सपेक्टिव को क्लिक, क्लिक करता हूँ और ये ओपन हो गया है। आप देख पा रहे हैं नीचे Server दिखाई दे रहा है और जो पुराना Server था वही अभी दिखाई दे रहा है, तो इसको डिलीट करना पड़ेगा। तो इसको राइट क्लिक करता हूँ और मैं इसी पुराना जो Server था उसको चलाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि चलाने का कोई मतलब नहीं है फिर। तो मैं ट्राई करता हूँ ये पुराना Server अभी चल रहा है या नहीं, क्योंकि वो तो problem ही था। तो मैंने उस पोर्ट को मैंने चेंज करता हूँ, क्योंकि 8080 मेरा दूसरा प्रोसेस चल रहा है जो जैम का Server है, इसलिए मैंने डबल एट डबल एट को सिलेक्ट किया हूँ और फिर से एक बार अपाचे Tomcat 9 को रन करने की कोशिश करता हूँ और देखता हूँ ये चल रहा है या नहीं। देखिए ये Tomcat Server नहीं चल रहा है, ये जाहिर सी बात है इस Tomcat Server नहीं रन होगा, तो इसलिए मैंने इस Server को डिलीट करता हूँ राइट क्लिक करके और ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। और यहाँ पे कोई Server नहीं है, इसलिए मैंने नो Server के ऊपर क्लिक करता हूँ और Tomcat को सिलेक्ट करता हूँ जो वर्जन 7 का है। उसके बाद इस प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद फिनिश के ऊपर क्लिक करता हूँ और आप देख पा रहे हैं Tomcat 7 ये सक्सेसफुली ऐड हो गया है। Tomcat Server 7 का ऊपर डबल क्लिक करता हूँ और ये Tomcat Server का पोर्ट सक्सेसफुली ओपन हो गया है। और इस पोर्ट को मैंने चेंज करता हूँ 8282 के अंदर, क्योंकि मेरा 8080 जो पोर्ट है ये दूसरा प्रोसेस चल रहा है। मैं इसको सेव करता हूँ। सेव करने के बाद मैं उस होटल प्रोजेक्ट को रन करता हूँ। तो run as run on server के ऊपर क्लिक करता हूँ और नीचे फिनिश के ऊपर क्लिक करता हूँ। आप देख पा रहे हैं ये प्रोसेस चल रहा है और ये सक्सेसफुली रन हो गया है। देखिए अभी ये कंप्लीट रन हो गए हैं क्योंकि मेरा जो पहले जो एरर मैसेज दिखाई दे रहा है Tomcat server not working properly, इस तरह एरर मैसेज या Tomcat server unable to start message दिखाई दे रहा था, वो सक्सेसफुली सॉल्व हो गया है। तो मैंने फिर से एक बार इस प्रोजेक्ट के अंदर एक जेएसपी फाइल को क्रिएट करता हूँ, क्योंकि इस जेएसपी फाइल सक्सेसफुली चल रहा है या नहीं वो भी देखना पड़ेगा। तो इसलिए मैंने index dot J S P file को क्रिएट किया हूँ राइट क्लिक करके, और यहाँ पे मैं welcome to home page body के अंदर राइट करता हूँ और इसको राइट करके इस फाइल को मैंने सेव करता हूँ और run as run on server के ऊपर क्लिक करता हूँ राइट क्लिक करके। उसके बाद इस फिनिश करता हूँ और आप देख पा रहे हैं वेलकम होम पेज जो मैसेज मैं जेएसपी फाइल के ऊपर जेएसपी फाइल के ऊपर लिखा था वो यहाँ पे सक्सेसफुली रन हो गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह Tomcat Server के ऊपर एरर मैसेज आने के बाद आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह आप भी आपका ECLIPSE के अंदर जो Tomcat Server का रनिंग एरर मैसेज को आप क्लियर कर सकते हैं और आपका प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली रन कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही तक। अगर इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों, फिर से मुलाकात होगा इस तरह एक नया वीडियो में।